तमाम दोस्तों का चैनल TachMeTechnically में स्वागत है। इस ट्यूटोरियल की प्लेलिस्ट के अंदर जो हम सीखने वाले हैं वो है कंप्यूटर आर्किटेक्चर और हम MIPS के प्रोसेसर पर स्टडी करेंगे। सो, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा channel TachMeTechnically subscribe नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। सो let's start. आज के इस लेक्चर के अंदर जो हम करने वाले हैं वो ये है कि हम Branch Equal के जो Datapath होगा उसको डिस्कस करने वाले हैं कि एक्चुअल में हमारे पास जो Branch Equal की कमांड होगी उसका Datapath क्या होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास यहाँ पर दो कंपोनेंट्स हैं जो मेन कंपोनेंट्स हैं। एक हमारे पास जो Datapath आता है वो होता है पीसी का, और एक Datapath हमारे पास आता है वो इंस्ट्रक्शन का। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं अपने पीसी के Datapath को। पीसी का Datapath क्या है? सो जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि पीसी एक्चुअल में क्या करती है। पीसी एक्चुअल में अपने पास एड्रेस को होल्ड करती है इंस्ट्रक्शन के कि मैंने कौन सी इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करना है, और इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के बाद वो क्या करती है कि वो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन के एड्रेस पर जंप कर जाती है। सो, उस चीज़ को यहाँ पर दिखाया गया है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता है कि हमारे पास पीसी के पास एक एड्रेस है और हम उस एड्रेस को पास ऑन कर देते हैं इंस्ट्रक्शन मेमोरी पर, ठीक है। अब इंस्ट्रक्शन मेमोरी क्या करती है उसको हम बाद में डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या कहता है कि पीसी ने एड्रेस को पास ऑन कर दिया इंस्ट्रक्शन मेमोरी पर, और एड्रेस को पास करने के बाद वो क्या कहता है कि अपने सेम जो एड्रेस यहाँ पास किया था उसको यहाँ पर ए एल यू के अंदर पास कर देता है, ठीक है। यहाँ पर ए एल यू के अंदर उसने एड्रेस को पास कर दिया और यहाँ से एक जो फोर नंबर है उसको पास कर दिया ए एल यू के अंदर, और ए एल यू में वो जो फंक्शन परफॉर्म कर रहा है वो है एडिशन, ठीक है। सो यहाँ पर वो एडिशन क्यों कर रहा है? यहाँ पर पी सी प्लस फोर इस वजह से कंप्यूट किया जा रहा है क्योंकि जो हमारी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन पड़ी होती है वो चार बाइट्स आगे बढ़ी होती है, ठीक है। सो हम क्या करते हैं कि पीसी को चार बाइट्स आगे लेकर जाते हैं और पीसी को चार बाइट्स आगे जंप करवा रहे होते हैं बेसिकली। सो यहाँ पर जो हमारा ए एल यू है वो पीसी प्लस फोर को कंप्यूट कर रहा है। सो यहाँ से हमारे पीसी प्लस फोर की वैल्यू आ गई है। अब हम क्या करते हैं, अब हम यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि पीसी ने एड्रेस पास कर दिया होता है इंस्ट्रक्शन का जिसको उसने एग्जीक्यूट करवाना है। सो यहाँ पर हमारे पास इंस्ट्रक्शन का एड्रेस आ गया। अब इंस्ट्रक्शन मेमोरी ने क्या किया कि देखा कि उस एड्रेस पर कौन सी इंस्ट्रक्शन पड़ी हुई है और जो हमारे पास थर्टी टू बिट्स आई थी उस थर्टी टू बिट्स को यहाँ पर आउटपुट करवा दिया। अब क्योंकि Branch Equal की जो कमांड का स्ट्रक्चर है वो ये है कि branch equal R one comma R two comma offset. So basically हम यहाँ पर दो सोर्स रजिस्टर देते हैं आर एस और आर टी, और उसके बाद हम देते हैं ऑफसेट। सो Branch Equal की इंस्ट्रक्शन ये करती है कि वो चेक करती है कि आर एस और आर टी जो हमारे पास दो सोर्स रजिस्टर्स हैं उन दोनों की वैल्यू सेम है या नहीं है। अगर आर एस और आर टी दोनों की वैल्यू सेम होगी तो Branch Equal की इंस्ट्रक्शन ये कहती है कि हमें ये करना है कि अपनी जो पीसी है उसके अंदर इंक्रीमेंट क्या करना है, पी सी प्लस फोर जो हमारे पास कंप्यूट हुआ है उसके अंदर हमने इंक्रीमेंट करना है ऑफसेट का, ठीक है। हमने बेसिकली पी सी प्लस फोर के अंदर ऐड करवा देना है ऑफसेट। सो आसान अल्फाज के अंदर Branch Equal की इंस्ट्रक्शन ये कह रही होती है कि अगर आर एस और आर टी दोनों रजिस्टर्स की वैल्यू सेम है तो आपने पी सी प्लस फोर के अंदर जो इंक्रीमेंट करना है वो होगा ऑफसेट का, और आपने इतने स्टेप्स आगे जाना है। सो अब हम देखते हैं कि उसको हम इम्प्लीमेंट किस तरह करते हैं। सो इंस्ट्रक्शन मेमोरी ने क्या किया कि यहाँ से जो हमारे पास एड्रेस आया था इंस्ट्रक्शन का, उसने वहाँ से एड्रेस देखा और देखा कि वहाँ पर कमांड कौन सी है और वहाँ से 32 बिट्स जो पड़ी हुई थी उसको यहाँ से आउटपुट कर दिया। सो अब क्योंकि Branch Equal की कमांड के अंदर हमारे पास जो दो रजिस्टर होते हैं वो सोर्स रजिस्टर होते हैं, इस वजह से हमने क्या किया कि अपने आर एस और आर टी की वैल्यू को हाईलाइट कर दिया कि हमारा जो डाटा है वो यहाँ पर पास ऑन होगा और डाटा यहाँ से फ्लो होगा। सो हमारी जो रजिस्टर फाइल है उसके अंदर सोर्स रजिस्टर जो फर्स्ट है और सेकंड है वहाँ पर आर एस और आर टी दोनों की जो रजिस्टर नंबर्स हैं वो आ गए हैं। अब यहाँ से क्या होता है कि रजिस्टर फाइल क्या करती है, रजिस्टर फाइल ये करती है कि हमारे पास जो रजिस्टर्स आते हैं सोर्स रजिस्टर्स उनकी वैल्यू को आउटपुट करती है। सो हमारे पास एक आर एस की वैल्यू आउटपुट होगी और एक हमारे पास जो वैल्यू आउटपुट हुई वो थी आर टी की। सो क्योंकि हमने यहाँ पर कंपैरिजन करना है कि ये दोनों सेम हैं या नहीं है, मतलब ये कि आर एस और आर टी की वैल्यू बेसिकली आर वन और are to की वैल्यू सेम है या नहीं है, तो उसको कंपैरिजन करने के लिए हमारे पास यहाँ पर ए एल यू के अंदर एक ज़ीरो वायर होती है और ये ज़ीरो ये चेक कर रहा होता है कि क्या वो दोनों सेम हैं या नहीं। सो ये कंप्यूट करने के लिए हम क्या कहते हैं कि आर एस की वैल्यू को ए एल यू में पास कर देते हैं और आर टी के अंदर जो हमारी वैल्यू पड़ी हुई है हम उसको भी पास ऑन कर देते हैं ए एल यू को। सो ए एल यू के अंदर ये वैल्यू गई और इसने कंपैरिजन का फंक्शन परफॉर्म किया। सो कंपैरिजन का फंक्शन परफॉर्म करने के बाद उसने यहाँ से इंडिकेट करना है कि ये दोनों की वैल्यूज़ सेम हैं या नहीं। अगर ये दोनों आर वन और are to register दोनों की वैल्यूज़ सेम हैं तो यहाँ पर ज़ीरो जो सी हमारे पास लाइन है वो भी हाईलाइट होगी, और अगर आर वन और are to दोनों की वैल्यू सेम नहीं है, ठीक है, तो ये जो हमारे पास ज़ीरो वाली जो लाइन है ये हाईलाइट नहीं होगी। सो लेट्स सपोज कि हमारे पास आर वन और are to दोनों की वैल्यू सेम है। सो क्या हुआ कि हमने आर एस और आर टी की वैल्यू को यहाँ से ए एल यू में एंटर करवाया और ए एल यू ने यहाँ से जो ज़ीरो वाली वायर है हमारे पास वो भी हाईलाइट कर दी और इंडिकेट कर दिया कि ये दोनों वैल्यूज़ आर वन और are to हमारे पास सेम है। अब हमें क्या करना है, अब हमें Branch Equal की इंस्ट्रक्शन ये कहती है कि अगर ये दोनों वैल्यूज सेम है तो हमें ये करना है कि हमारे पास जो पी सी प्लस फोर है उसके अंदर ऑफसेट को ऐड करवाना है, ठीक है। सो उसको करने के लिए हम क्या कहते हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल 16 बिट्स यहाँ से लेते हैं ऑफसेट की और 16 बिट्स को हम कन्वर्ट करते हैं 32 बिट्स के अंदर। ये साइन एक्सटेंडेड कन्वर्जन होती है। सो 16 बिट कन्वर्ट हो जाता है 32 बिट्स के अंदर। अब क्या करना है हमें, हमें ये करना है कि अपने जो पी सी प्लस फोर की वैल्यू आई है उसके अंदर ऐड करवा देना है ऑफसेट को।
सो हमने ऐड करवाने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल क्या कहते हैं, अपनी जो 32 बिट्स आई हैं उसको यहाँ से लेते हैं और दो दफ़ा हम शिफ्ट लेफ्ट करवा देते हैं अपने 32 बिट्स को। अब हम यहाँ पर दो दफ़ा शिफ्ट लेफ्ट इस वजह से करते हैं क्योंकि हमने ऑफसेट के अंदर बताया होता है कि हमने कितने वर्ड्स आगे जाना है, ठीक है, अगर हमारी Branch Equal की इंस्ट्रक्शन जो है वो वैलिड है। सो हमने यहाँ पर एक्चुअल में बताया हुआ है कि कितने वर्ड्स आगे जाना है, लेकिन जब हम इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कर रहे होते हैं तो इसके अंदर हम बताते हैं कि हमने कितनी बाइट्स आगे जाना है। सो हम वर्ड्स को कन्वर्ट करते हैं बाइट्स के अंदर। सो जैसे ही हम क्या कहते हैं कि अपने 32 बिट्स नंबर को दो दफ़ा शिफ्ट लेफ्ट करते हैं तो जो हमने वर्ड्स के अंदर बताया होता है कि कितने वर्ड्स आगे जाना है वो एक्चुअल में कन्वर्ट हो जाता है कितनी बाइट्स आगे जाना है। सो यहाँ से हमने क्या किया कि एक रिजल्ट कंप्यूट किया और वो रिजल्ट क्या था कि एक्चुअल में हमने कितनी बाइट्स आगे जाना है पी सी प्लस फोर से। सो यहाँ से हमारे पास पी सी प्लस फोर की वैल्यू आ गई और वो यहाँ पर आ गई ऐड के अंदर, और जो सेकंड वैल्यू हमने दी वो हमने दी ऑफसेट की वैल्यू जो कि हमने 32 बिट के अंदर कन्वर्ट की थी और उसको दो दफ़ा शिफ्ट लेफ्ट किया क्योंकि शिफ्ट लेफ्ट करके हमें पता चला कि कितनी बाइट्स आगे जाना है। सो यहाँ से हमने एडिशन का फंक्शन परफॉर्म किया, पी सी प्लस फोर के अंदर हमने ऐड कर लिया अपना ऑफसेट और यहाँ से हमारे पास एक कंप्यूट हुआ रिजल्ट और वो रिजल्ट बता रहा था कि अब मैंने कौन सी इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करना है। सो हमने क्या किया कि यहाँ से वायर को निकाला और उस वायर को अटैच कर दिया पीसी के अंदर। सो इस तरह क्या हुआ, सो यहाँ से पीसी जो एड्रेस पास करेगा इंस्ट्रक्शन मेमोरी के अंदर वो वही होगा जिसको हमने Branch Equal की इंस्ट्रक्शन के अंदर बताया था कि इतने वर्ड्स आगे जाकर हमने इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करवाना है। सो इस तरह क्या होता है कि Branch Equal को हम यूज़ करके जो हमारे पास इंस्ट्रक्शंस आती हैं जो सीक्वेंस में लिखी होती हैं हमने कोड में, हम उनको स्किप कर लेते हैं। सो ये था हमारे पास detail data path of branch equal instruction.
So friends, मुझे उम्मीद है आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल TeachMeTechnically को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लाजमी करें। Thanks for watching friends.